हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो आ, मैं सबसे पहले अगर मैं आपसे बात करूं तो financial management में बहुत सारे स्टूडेंट का एक ही क्वेरी आ रहा है बार बार। जैसे परसों एग्जाम है, जिनका बाद में एग्जाम है वो तो अभी नहीं देख रहे एफएम को, जिनका परसों एग्जाम है मैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो परसों एग्जाम वाले बच्चे क्या कह रहे हैं कि सर आपके कोर्स के अंदर, अब जैसे बच्चे कैसे आ, कोर्स के अंदर ना कई बार कंफ्यूज हो रहे हैं या यूट्यूब वाले बच्चे भी कंफ्यूज हो रहे हैं। जैसे मैं कोर्स में अगर दिखाऊं तो अगर मैं बेसिक इन्फॉर्मेशन में जाऊँ यहाँ पे, फॉर एग्जांपल मान के चलो, तो इस इस कोर्स के अंदर आपको करीब चार सौ से पाँच सौ वीडियो दिखेंगी। अब बच्चा परेशान हो रहा है, सर चार सौ पाँच सौ वीडियो कैसे करेंगे, और जो बच्चे आज भी एनरोल हो रहे हैं चल दो दिन में कर लेंगे, तो उनको बड़ी दिक्कत हो रही है, सर इतनी वीडियो होती तो मैंने लिया ही क्यों कोर्स। दूसरा जो यूट्यूब पे देख रहे हैं, प्लेलिस्ट देखते जा रहे हैं देखते जा रहे हैं, चौदह पंद्रह वीडियो यार एक चैप्टर का होगा कैसे। और study plan देख लिया जरूर आपने कि ये ये पढ़ना है, ऐसे ऐसे पढ़ना है। तो पढ़ने का क्या तरीका होगा उसको देखिए आप। पढ़ने का तरीका बहुत सिंपल सा है। सबसे पहला मैं एक ही चैप्टर का एग्जाम्पल ले लेता हूँ, जैसे कि लीवरेज। लीवरेज चैप्टर आपका जो है इसकी हम बात कर लेते हैं, ठीक है। तो लीवरेज चैप्टर जैसे हम अगर इस पे देखें, कंटेंट में देखें, चलिए मैं लीवरेज चैप्टर आपको दिखाता हूँ कंटेंट में। तो हालांकि देखो इसमें ना मैंने लाइव क्लास रिकॉर्डिंग में जाओगे, इसमें लाइव रिकॉर्डिंग में नहीं देखना, जितने भी बच्चे हैं उन सभी से मैं बोलना चाहूँगा लाइव क्लास बिल्कुल भी अभी मतलब अवॉइड करिए। आपको कंटेंट में आ, बीच की बहुत सारी एक्स्ट्रा ऐसी बातें होती हैं जो कि नहीं रिकॉर्ड करनी, उसको हटा के किया जाता है। तो आप कंटेंट में से देखिए, वही क्लास को हम मूव करते हैं आप बेसिकली काट के। अब जो इंटरनल एग्जाम के sol के जो थे वो तो डले हुए हैं, चलो यहाँ से आ जाइए। आपके मोस्ट एक्सपेक्टेड थ्योरी जो हो सकते हैं वो सारे चैप्टर के लगभग लगभग डाल दिए हैं कि जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अब आप ये मोस्ट एक्सपेक्टेड है, एक्सपेक्टेड का मतलब आप भी समझिएगा ये वो क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम में आने के चांसेस हैं। कहीं आप सिर्फ इसी के ऊपर डिपेंड होके चले जाएंगे तो फिर आपको लगेगा कि भाई इन क्वेश्चंस को अच्छे से करिए और बाकी क्वेश्चंस भी आपको पढ़ने हैं, ठीक है ना। ऐसा ही मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी डाले हैं इसके अंदर, जैसे कैपिटल बजटिंग के हो गए, सारे चैप्टर्स के डाले हुए हैं, ठीक है। अब ये चीजें खत्म हो जाता है, यहाँ डाउट के लिए नंबर वगैरह भी गिवन है आपको। अब हम बात करते हैं सर यहाँ पे ट्वेंटी डेज study plan वगैरह सारी चीजें हैं। ये सारे वीडियोस भी देखा जाए तो आपके आ, किसी काम का नहीं है, जो बच्चा भी पढ़ना चाह रहा है, जिनके परसों पेपर है। पढ़ने का क्या तरीका है, ऑल क्वेश्चंस डिटेल ये भी मत देखिए, चलिए छोड़िए। फॉर्मूला चार्ट देखना है देखिए, नहीं तो छोड़िए अभी। सब्जेक्ट सिलेक्शन कौन सा करना है, सारी चीजें, ये इतने सारी वीडियो अकॉर्डिंग डाला हुआ है कि भाई बच्चों को काम आए। How to study इसको भी छोड़ दीजिए क्योंकि अब तो एग्जाम है, आपको ये चीजें देखने का टाइम नहीं है। अब आएंगे कहाँ, सबसे पहले आएंगे आप लेटेस्ट क्लास के अंदर। लेटेस्ट क्लास वाले फोल्डर में आ गए और यहाँ से आपका जैसे कि कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरी के वीडियोस डाल दिए हैं इसमें पहले ही। इंट्रोडक्शन है लीवरेज। अब बच्चा जब लीवरेज देखेगा ना तो कहेगा सर एक क्लास, दो क्लास, और इसके बाद देखा जाए तो यहाँ से अगर मैं देखूँ दो क्लास, तीन क्लास, चार क्लास, टोटल चार क्लास है। और सर एक क्लास के अंदर ना क्वेश्चंस डले हुए हैं, एक क्लास के अंदर क्वेश्चंस डले हुए हैं, एक मिनट, एक दो तीन, ठीक है, और ये चार क्लास। और मैं एक भी क्लास में ले लूं तो जैसे कि मान लो इसमें है, तो इसमें बच्चा देखेगा तीन वीडियो, सत्रह मिनट, छब्बीस मिनट, और इस पे मैंने स्टार भी लगा रखा है। आप समझना, मैं बेसिकली जो बच्चे कोर्स के अंदर एनरोल है उनको ही बता रहा हूँ, समझना कैसे पढ़ना है। अब बच्चा देखेगा करता क्या है नॉर्मली कि चल ये भी देख ले, ये भी देख ले, ले उसका एक ही टारगेट रहता है वीडियो को खत्म करना। वीडियो को क्या करना, खत्म करना। अगर आपका ये टारगेट है कि आप सारी वीडियो देख लोगे तो आपके अच्छे मार्क्स बिल्कुल भी नहीं आएंगे। अब मैं क्या करूंगा इस टाइम पे देखना, सबसे पहले मैं देखूंगा भैया क्लास वन कॉन्सेप्ट हो गया, क्लास टू के अंदर एक दो क्वेश्चंस देखा, बस दो ही क्लास देखा, ठीक है ना। उसके दो क्लास को करने के बाद मैं टेन ईयर के क्वेश्चन लगाने चालू कर दूंगा। अब जब मैं टेन ईयर के क्वेश्चंस करने चालू करूंगा, सेम सेम टाइप के क्वेश्चंस मिल जाएंगे आइडिया, मैं बाकी की क्लासों पे फोकस नहीं करूंगा, वेदर स्टार लगाए नहीं लगाए, छोड़िए सर छोड़िए, आपके ये टेन ईयर के क्वेश्चंस बुक के क्वेश्चन है तो स्टार लगे, आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। अब मान के चलो ये जो है सारी की सारी क्लासेस आपकी, ये अगर हम काउंट करें तो मान लेते हैं कि आठ घंटे की है, सात से आठ घंटे की मान लेते हैं, सात घंटे की मान लेते हैं। लेकिन अगर मैं दो घंटे या एक घंटे प्रॉपर कॉन्सेप्ट देख लूं और एक से दो क्वेश्चंस देख लूं स्टार मार्क वाले, सारे नहीं देखने, एक से दो, उसके बाद मेरे पास ढाई घंटे में मैंने ये पूरा चैप्टर का कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया। अब इसके बाद मेरे पास एक से डेढ़ घंटा या दो घंटा और लगा दूं ना मैं प्रैक्टिस करने में, सेल्फ करने में, उसके दो बड़े फायदे होंगे। एक तो आप खुद प्रैक्टिस कर रहे हो क्वेश्चन तो वो एग्जाम तक रिटेन रहेगा, फॉर्मेट वगैरह सारी चीजें आपको एग्जाम तक क्या रहेगा, प्रॉपर तरीके से रिटेन रहने वाला है। एक तो ये फायदा है। दूसरा फायदा क्या है यहाँ पे कि आपने प्रैक्टिस कर लिया, एग्जाम में भूलोगे नहीं, रिटेन भी रहेगा और इतना टाइम आपने बचा लिया, ठीक है ना। तो मैं मानता हूँ ढाई घंटे में खत्म। तो करने का तरीका ये है। अब बच्चे बोलेंगे अगर टेन ईयर नहीं है तो ten year near by buy करना ही करना पड़ेगा, बुक्स के भी है। अब हम मान लेते हैं कि टेन ईयर का क्वेश्चन करने बैठा और टेन ईयर में से question number six, question number six जो है टेन ईयर का, वो मुझे प्रॉब्लम हुआ, क्वेश्चन नंबर सिक्स प्रॉब्लम हुआ, तो आप नीचे जाएंगे इसी फोल्डर में, अगर जाएंगे तो टेन ईयर के भी मैंने सारे क्वेश्चंस डाले हुए हैं, टेन ईयर के भी सारे क्वेश्चंस मैंने डाले हुए हैं। अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में जाएंगे उसमें और उसको फटाफट से देख के, अच्छा मैं ये समझ रहा था और इसमें ये वाला कॉन्सेप्ट लगता है इसलिए गलती हो गई, ठीक है, फिर दोबारा आगे, ऐसा नहीं रुक जाना है, करना है। तो टेन ईयर के क्वेश्चंस और बुक के क्वेश्चंस, मेरा ये मानना है कि जब आप सेल्फ करेंगे तो दो घंटे में आप पंद्रह क्वेश्चन कर सकते हैं कैलकुलेटर पे। आप दो तीन क्वेश्चन प्रैक्टिकल करिए, बाकी कैलकुलेटर पे फटाफट बुक के ऊपर ही रफली टेन ईयर के ऊपर साइड में कर करके देखते जाइए, ये ऐसे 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 हुआ है। ये है आपका पढ़ने का बेस्ट तरीका, जो कि आप कम टाइम में ज्यादा आउटपुट निकाल सकते हैं। अदरवाइज अगर आप सोचेंगे ना कि मैं सारी की सारी वीडियो देख लूं तो दिक्कत होगा। तो मैं पहले बता दूं किस किस चैप्टर में आपको ज्यादा वीडियो देखना है और किस में कॉन्सेप्ट करना है, वो भी समझ लीजिए, क्योंकि सारे चैप्टर ऐसा नहीं है कि दो में ही कॉन्सेप्ट खत्म हो जाए, ठीक है। तो मैं वो बता देता हूँ। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं सर थ्योरी, इसमें सारा डाला हुआ है ऑलमोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी के नाम से जितने भी है सबको ओवरव्यू दिया हुआ है इंपॉर्टेंट थ्योरी। मैं फिर से थ्योरी पूरा बता दूंगा एक बार। अब बात करते हैं सर लीवरेज। लीवरेज में आप एक से दो क्लासेस देखेंगे और ज्यादा से ज्यादा तीन क्लासेस देखिए, आपको दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, क्या पढ़ना है नहीं पढ़ना, और फटाफट कर सकते हैं। इसके बाद कॉस्ट ऑफ कैपिटल, बच्चा चाहे यूट्यूब पे भी हो, प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप वहां से देख लीजिए। जो पेड वाले बच्चे हैं वो भी वो भी समझ लीजिए। Cost of capital, cost of capital के अंदर कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट के आपके वीडियो हैं, ठीक है। एक दो तीन, तीन चार क्लासेस देखा, जहां से W A C C start हो जाता है, डब्ल्यू ए सी सी एक दो क्वेश्चन स्टार्ट हुआ, अब छोड़ दीजिए वीडियो देखने, अपने क्वेश्चन प्रैक्टिस करने चालू कर दीजिए, जहां डाउट आता है वो कर लेंगे। टेन ईयर के अंदर कुछ क्वेश्चंस में इसमें मिस्टेक एरर है, वो टेन ईयर का इग्नोर करिएगा आंसर बुक का, और मेरे कॉन्सेप्ट को देखिएगा। ई बी I T में मैं कहता हूं कि पहली क्लास देखिए और बस उसके बाद आप कॉन्सेप्ट करना, क्वेश्चन करना चालू कर लीजिए। जब डाउट आता है तो आपके पास बुक है, ये क्वेश्चन क्यों नहीं हुआ, ढूंढ के फटाफट से वो कर सकते हैं। वैल्यू ऑफ फर्म में आपको पहली क्लास देखना है हर अप्रोचेस के, जैसे एम एम अप्रोच का एक क्लास देख लिया, एक इसका देख लिया, दो क्लास देख लिया, इसके बाद क्वेश्चन करना चालू कर सकते हो। सर डिविडेंड क्लास के डिविडेंड के अंदर वॉल्टर का बेसिक क्लास देख लीजिए, एक क्वेश्चन देख लीजिए। इसके बाद इसके अंदर ना अलग अलग तीन मॉडल है, एक वोल्टर का क्लास देख लिया आपने, और इसके बाद आप देखा जाए तो एक गॉर्डन का क्लास देख लीजिए और एक एम एम का देख लीजिए। यहाँ पे सारी क्लासेस बना हुआ है, डिविडेंड के थ्योरी भी डले हुए हैं, ठीक है ना। आपका यहाँ पे सारी चीजें बना हुआ है, वॉल्टर, गॉर्डन और ये है। और इसके अंदर जैसे ही जाएंगे आपको सारी चीजें यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। अब इसको क्लास देखने के बाद हर एक का एक एक क्लास देखेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप देखिए, अगर मैं डिविडेंड, और डिविडेंड बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको करना ही चाहिए। वॉल्टर मॉडल बेसिक कॉन्सेप्ट हो गया, चल भाई हो गया ये, ठीक है टॉपिक। इसके बाद हम आगे जाएंगे तो क्वेश्चन नंबर टेन वगैरह इलेवन वगैरह के आसपास देखेंगे। तो अब इलिस्ट्रेशन, एक मिनट, अब जो है इलिस्ट्रेशन ये हो गया हमारा एम एम। तो एम एम का एक क्वेश्चन देखा कॉन्सेप्ट का, ढूंढ के क्लिक करके कर लीजिए, मैं रीनेम भी करा दूंगा, ठीक है ना। फिर से क्या होगा, फटाफट आपका होने लगेगा। अब आ जाते हैं सर एम एम का भी हो गया। अब क्लास इलिस्ट्रेशन है, थ्योरी ऑफ डिविडेंड, ये सारा होने के बाद आ जाइए दोबारा से डिविडेंड के बाद अब आप आ जाइए कैपिटल बस्टिंग। कैपिटल बस्टिंग के अंदर ना जो बच्चे अभी तक नहीं पढ़ रहे थे, एक तो लास्ट में उठाना है, दूसरा आप प्रैक्टिकल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस सीधा बुक से करिएगा। कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट यहां से देख लीजिए, जैसे मैंने बोला बेसिक कॉन्सेप्ट ये सारी चीजें, तो ये चीजें यहां से देखिएगा और बाकी बुक से प्रैक्टिस करिए, सीधा सीधा क्वेश्चन लगाइए। मेरा मानना यह है अगर आपका बेस स्ट्रांग है, सिर्फ ज्यादा से ज्यादा आप अगर वीडियो पे फोकस करेंगे तो डेफिनेटली आप मान के चलिए आपका पूरा सिलेबस भी नहीं होगा और रह भी जाएगा, रिवीजन भी नहीं होगा। आपने कॉन्सेप्ट और ये तो हर चैप्टर का टारगेट बनाइए दो से तीन घंटे, जैसे कि आपका दो दिन बाद एग्जाम है, ठीक है ना, उसी के हिसाब से आपको सारा का सारा लेके चलना है। इसके कैपिटल बस्टिंग के बाद आ जाइए, जिसके अंदर है मैं बताता जा रहा हूँ, और आ जाइए आगे आगे।
इधर से आते कैपिटल बजटिंग के बाद वर्किंग कैपिटल, सिर्फ मात्र एक क्वेश्चन देखिए वर्किंग कैपिटल का मैं बताते जा रहा हूँ, और एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन करने के बाद फिर आप फटाफट से आगे के क्वेश्चंस कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। ऑपरेटिंग साइकिल एक क्लास देखिए, फॉर्मूला याद हुआ, अपने आप क्वेश्चन बनाने, जो क्वेश्चन रुक जाए, जैसे मान लो मैं क्वेश्चन नंबर सिक्स कर रहा हूँ, अरे यार सिक्स तो हो नहीं रहा, सर ने कहा था फॉर्मूला बना के कर लिया, अब सिक्स जब नहीं हो रहा वीडियो देख के कर लिया, उससे क्या होगा आपका माइंड बिल्कुल एक तरफ से फिक्स हो जाएगा सर। तो ये तरीका देखिए फॉलो करिए, नहीं तो आप सारी की सारी वीडियो भी कर लेंगे और एक क्रेडिट पॉलिसी करके जाइए, ठीक है ना। इस कैश मैनेजमेंट आने के ना के बराबर चांसेस रहता है। इन्वेंट्री मैनेजमेंट में से आपका क्या आना है, थ्योरी आना है जो बच्चे हैं। टाइम वैल्यू मनी में से एक चार नंबर का क्वेश्चन आएगा, आप कॉन्सेप्ट देख के कर सकते हैं इजीली, ठीक है। तो अब मैं बता दूं आपको कौन कौन से चैप्टर जल्दी से जल्दी जो नहीं छोड़ने हैं चैप्टर। लीवरेज नहीं छोड़ना, cost of cost of capital नहीं छोड़ना, कॉस्ट ऑफ कैपिटल के बाद अगली बात करें तो हम ई बी I T नहीं छोड़ना, सिंपल सा एक क्लास का है। इसके बाद आपका वैल्यू ऑफ फर्म नहीं छोड़ना। कुछ बच्चे बोलेंगे सर ये कौन सा चैप्टर है, थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर, और इन पूरे सभी को फाइनेंशियल डिसीजन के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद आपको डिविडेंड पॉलिसी नहीं छोड़ना, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना dividend policy, most most exam important है, ठीक है। इसके बाद आपको वर्किंग कैपिटल कर लो, इसके बाद आप ऑपरेटिंग साइकिल कर लो, इसके बाद आप कैपिटल बजटिंग कह लो, और जो मैं थ्योरी करवा रहा हूँ वो सारी की सारी आप थ्योरी कर जाओ, पूरा का पूरा पेपर अटेम्प्ट हो जाएगा। ऐसा है ही नहीं कि एक भी नहीं छूटेगा। देखो मैंने कुछ चैप्टर छोड़ दिए हैं यहाँ पे, तब भी आपका पूरा पेपर अटेम्प्ट हो जाएगा। एक टी वी एम है, T V M mathematics of finance किया है आपने तो उसी के हिसाब से, बाकी देख लेना, ज्यादा नहीं मेरे ख्याल टी वी एम डेढ़ से दो घंटे में विद क्वेश्चंस वीडियो के साथ हो गए, ठीक है। वन एक्स टू एक्स पे भागने की जरूरत नहीं है आपको, सिंपल कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग करना। और साथ के साथ पहले क्या होगा कि आपने जैसे कोई भी चैप्टर स्टार्ट किया तो प्रॉपर तरीके से आपके पास वीडियो लेट के नहीं, प्रॉपर तरीके से एक डेडिकेशन से बैठिए और बैठ के लिखने के बाद फिर आप आगे करना स्टार्ट करिए, ठीक है ना। तो इस तरीके से सारे का सारा एफ एम आपने पढ़ना है। जो बच्चे यूट्यूब पे हैं, यूट्यूब पे प्लेलिस्ट डला हुआ है, प्लेलिस्ट में भी आप यही चीजें फॉलो करिए। मैं ये नहीं कह रहा कि आप सारी वीडियो देखिए। अब जिन बच्चों को समझ में नहीं आ रहा वो फटाफट आगे देख सकते हैं। और जो बच्चे हमारे इसके पास हैं अभी प्ले यूट्यूब पे तो खैर कुछ चैप्टर्स अभी डल रहे हैं, जैसे अभी कैश मैनेजमेंट चल रहा है। बाकी जो पेड वाले अभी एप्लीकेशन पे बच्चे हैं उनको मैंने क्लियर बता दिया है, बिल्कुल भी आप डिस्ट्रैक्ट मत होइए इधर उधर, कैसे करना नहीं करना, दो दिन है छोड़ देंगे, ये सब छोड़िए दिमाग में, जैसे बताया गया वैसे पढ़िए, आपका एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा। अगर कोई डाउट आता है तो डाउट देखिए लगातार आपके सॉल्व हो रहे हैं, फिर भी बच्चों के कुछ एक डाउट अगर पेंडिंग रह गए हों तो उसको मैं फिर से देख रहा हूँ। जिन बच्चों के ज़्यादा डाउट है उनको मैं पर्सनली कॉल करके भी सॉल्व आउट कर रहा हूँ। Thank you so much, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तो परसों जो आपका दो दिन बाद जो भी एफ एम का एग्जाम है bcom ऑनर्स सेमेस्टर पाँच का, तो उसको और sol और दोनों का ही है, तो उसको अच्छे से जैसे मैंने बताया है उसी तरीके से आप फॉलो करिए, ठीक है।